मैं जो जी रहा हूँ वजह तुम।
तो हेलो दोस्तों, अभी जिस वीडियो को आपने स्क्रीन पे देखा, अगर आप इस तरह की वीडियो बनाना चाहते हैं अपनी फ़ोटो से तो बने रहिए मेरे वीडियो के साथ। और फ्रेंड्स, मेरी वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिएगा फ्रेंड्स, नहीं तो आप समझ नहीं पाएंगे किस तरह इस तरह की स्टेटस बनाई जाती है फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स चलिए आज कुछ नया सीख लेते हैं। तो चलिए दोस्तों, काइनमास्टर एप्लीकेशन ओपन कर लेते हैं। करने के बाद यहाँ से अपनी वीडियो का रेशियो आपको लेना है, तो आपको यहाँ से सिक्सटीन इस टू नाइन इस रेशियो को सेलेक्ट कर लेनी है गाइस। इस रेशियो को सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे प्रोजेक्ट सेटिंग पे क्लिक करना है। तो यहाँ पे मैं प्रोजेक्ट सेटिंग पे क्लिक कर लेता हूँ गाइस। तो आपको इस प्रोजेक्ट सेटिंग पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे स्लाइड कर कर आना है, एडिटिंग पे क्लिक करना है और आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिल जाएगी फिल स्क्रीन। सो आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है गाइस। उसके बाद गाइस आपको यहाँ से कुछ इमेज सेलेक्ट कर लेनी है। तो आप जो भी अपना इमेज सेलेक्ट करना चाहते हैं गाइस आप कर लीजिएगा। सो गाइस मैंने यहाँ पे इमेज सेलेक्ट कर लिया है। तो आपको इस इमेज को अच्छा से एडजस्ट कर लेना है। तो आपको इमेज की लेयर पे क्लिक करनी है और साइड पे एक ऑप्शन मिलेगी, आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है गाइस। करने के बाद बराबर पे टिक कर देना है और इस तरह से इसे एडजस्ट कर लेना है गाइस और ओके कर देना। उसके बाद नेक्स्ट इमेज को आपको देख लेना है। तो इसे भी आपको इस तरह से एडजस्ट करना है। तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है, बराबर पे टिक करना और ऐसे एडजस्ट कर लेना है और ओके कर देना है। तो इस तरह से सारे इमेजेस को मैं कर लेता हूँ। सो गाइस मैंने यहाँ पे सारे इमेजेस को एडजस्ट कर लिया है। तो आपको दो इमेजेस के बीच में एक प्लस आइकॉन बन रहा है, सो आपको यहाँ पे क्लिक कर लेना है। करने के बाद यहाँ से आपको ट्रांजिशन इफेक्ट ऐड करनी है। तो आपको यहाँ पे स्लाइड कर कर चले आना है नीचे साइड पे, आपको एक ट्रांजिशन इफेक्ट मिल जाएगी। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं गाइस प्रेजेंटेशन। सो आपको यहाँ पे क्लिक करना है गाइस। करने के बाद यहाँ से ये वाला ट्रांजिशन इफेक्ट आपको ऐड कर लेना है। तो मैं ये वाला ट्रांजिशन इफेक्ट ऐड कर लेता हूँ और इसकी स्पीड 1.5 रखना है आपको और ओके कर देना है। तो मैं सारे प्लस पे यहाँ पे वही ट्रांजिशन इफेक्ट ऐड कर लेता हूँ प्रेजेंटेशन। यहाँ पे आप देख पा रहे हैं स्ट्रिप वाइप है, तो ये वाला इफेक्ट आपको ऐड करना है सब इमेजेस पे। तो यहाँ पे जितनी भी प्लस ऑप्शन है सबको मैं वही ट्रांजिशन इफेक्ट चाहता हूँ प्रेजेंटेशन पे और यहाँ से स्ट्रिप वाइप ऐड कर लेता हूँ। ओके गाइस, तो यहाँ पे जितने भी प्लस ऑप्शन है सबको मैंने यहाँ पे ट्रांजिशन ऐड कर दिया है। तो आपको यहाँ से इसकी लेंथ को कुछ इस तरह से कम कर लेनी है। तो मैं सारी की लेंथ कम कर लेता हूँ। ओके गाइस, तो इस तरह से लेंथ कम करने के बाद आपको यहाँ से इसे एक्सपोर्ट कर लेना है।
ओके गाइस, एक्सपोर्ट करने के बाद आपको दो बार बैक आना है। आने के बाद प्लस आइकन पे क्लिक करनी है और अपनी वीडियो का रेशियो लेना है आपको फिर से वही sixteen is to nine. So guys, इस रेशियो को लेने के बाद आपको अभी जिस वीडियो का आपने एक्सपोर्ट किया था गाइस, इस वीडियो के यहाँ पे आपको ऐड कर लेना है। सो गाइस, मैंने उस वीडियो को यहाँ पे ऐड कर लिया है। तो आपको इस वीडियो को यहाँ पे ऐड करने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, इसकी विग्नेट को ऑन कर देना है। तो मैं यहाँ से इसकी विग्नेट को ऑन कर देता हूँ और ओके कर देता हूँ। उसके बाद गाइस आपको लेयर पे टच करना है, इफेक्ट पे जाना है और यहाँ से एक ब्लर इफेक्ट आपको ऐड करना है। तो यहाँ पे एक बेसिक इफेक्ट ऑप्शन आप देख पा रहे हैं, यहाँ पे आपको क्लिक करना है और ये फर्स्ट वाला इफेक्ट यहाँ पे आपको ऐड कर लेना है और ओके कर देना है और इसे फुल स्क्रीन कर लेना कुछ इस तरह से और इसकी लेंथ को बढ़ा देनी है और वापस शुरू पे चले आना है और सेटिंग ऑप्शन पे आपको क्लिक कर लेना है। करने के बाद यहाँ से सेटिंग पे इसे फोर पे रख लेना है आपको, फोर या फाइव पे आप रख सकते हैं, मैं फोर पे ही रहने देता हूँ और ओके कर देता हूँ गाइस। उसके बाद गाइस आपको लेयर पे टच करना है, मीडिया पे जाना है और यहाँ से एक टेम्पलेट आपको ऐड कर लेना है। एक ब्लैक स्क्रीन टेम्पलेट आपको ऐड करना है, उसकी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। सो गाइस मैंने उस टेम्पलेट को यहाँ पे ऐड कर लिया है। तो आपको साइड पे एक ऑप्शन मिलेगी, सो आपको यहाँ पे क्लिक करना और फर्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इसे फुल स्क्रीन कर लेना है गाइस आपको और ओके कर देना है। उसके बाद गाइस आपको ब्लैक स्क्रीन टेम्पलेट पे क्लिक करनी है और साइड पे कुछ ऑप्शन हो रहा है तो आपको यहाँ एक ऑप्शन मिलेगी ब्लेंडिंग, सो आपको यहाँ पे क्लिक करना है, यहाँ से इसे स्क्रीन पे रख लेना है और ओके कर देना है। ओके गाइस, नेक्स्ट आपको लेयर पे टच करना है, मीडिया पे जाना है और जिस वीडियो को आपने एक्सपोर्ट किया था उस वीडियो को आपको एक बार और ले लेना है। सो गाइस मैंने उस वीडियो को यहाँ पे ले लिया है। तो आपको इस तरह से रोटेट करना है, फ्रेम पे आपको सेट करना है, तो उसके हिसाब से आपको रोटेट कर लेनी होगी और स्मॉल करना है आपको। तो मैं फ्रेम के हिसाब से यहाँ अच्छे से एडजस्ट कर लेता हूँ गाइस। तो गाइस जैसे कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पे ये काफ़ी बड़ा हो रहा था, आपको यहाँ से क्रॉप कर लेना है। तो मैं यहाँ से इसे क्रॉप कर लेता हूँ। साइड पे कुछ ऑप्शन है तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगी क्रॉपिंग, सो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। करने के बाद यहाँ से इसे क्रॉप कर लेना है गाइस आपको। तो मैं इस तरह से क्रॉप कर लेता हूँ अच्छे से और ओके कर देता हूँ गाइस। उसके बाद आपको इसे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पे सेट करना है। तो आपको देख लेना क्रॉपिंग अच्छे से हुआ है कि नहीं, और थोड़ी सी क्रॉपिंग आपको कर लेना होगा। तो आपको फिर से क्रॉपिंग ऑप्शन पे क्लिक करना है और इसे अच्छे से और एडजस्ट कर लेना है। तो ये लगभग क्रॉप हो चुका है गाइस, तो इसे ओके कर देना है। उसके बाद गाइस आपको क्या करना है, उसके बाद आपको लेयर पे टच करना है, मीडिया पे जाना है और यहाँ से एक इमेज आपको ऐड कर लेना है। तो मैं यहाँ से एक इमेज ऐड कर लेता हूँ। ये वाला इमेज मैंने ऐड कर लिया है। तो आपको यहाँ पे स्लाइड कर कर आना है, फिर से क्रॉपिंग ऑप्शन पे क्लिक करना है। करने के बाद इसकी मास्क को आपको इनेबल कर देना और शेप ऑप्शन पे क्लिक करना है और यहाँ से राउंड वाली शेप आपको ले लेना है। तो यहाँ से अच्छा से आपको एडजस्ट करना है और फ्रेम पे अच्छा से सेट करना है। तो आपको यहाँ पे सेट करने के बाद ओके कर देना है। उसके बाद इस इमेज को आपको इस राउंड पे सेव करना है। तो मैं यहाँ पे इस तरह से सेट कर देता हूँ।
करने के बाद आपको इसकी लेंथ को बढ़ा देनी है और वापस शुरू पे चले आना है और ओके कर देना है। उसके बाद गाइस आपको क्या करना है, ब्लैक स्क्रीन टेम्पलेट पे क्लिक करना है और यहाँ पे साइड पे एक ऑप्शन मिलेगी थ्री डॉट, सो आपको यहाँ पे क्लिक करना और यहाँ से इसे ब्रिंग टू फ्रंट पे रख लेना है आपको। तो मैं यहाँ से ब्रिंग टू फ्रंट पे क्लिक कर लेता हूँ। तो गाइस यहाँ पे आप देख पा रहे हैं ये फ्रेम पे अच्छे से एडजस्ट हो चुका है। उसके बाद गाइस आपको क्या करना है, लेयर पे टच करना है, मीडिया पे जाना है और यहाँ से एक पार्टिकल टेम्पलेट आपको ऐड कर लेना है। सो गाइस मैं यहाँ पे एक पार्टिकल टेम्पलेट ऐड कर लेता हूँ। इसकी भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी, वहाँ से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। तो आपको इस पार्टिकल टेम्पलेट को इस तरह से रोटेट कर लेना है। करने के बाद इसे फुल स्क्रीन कर देना है कुछ इस तरह से, और साइड पे कुछ ऑप्शन मिल जाएगी। तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगी ब्लेंडिंग, सो आपको यहाँ पे क्लिक करना है, यहाँ से इसे स्क्रीन पे रख लेना है आपको और ओके कर देना है। उसके बाद पार्टिकल टेम्पलेट की लेयर पे फिर से क्लिक करनी है आपको और इसकी साउंड को आपको म्यूट करना है, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है गाइस। करने के बाद यहाँ पे फर्स्ट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इसकी साउंड को आपको म्यूट कर देना है। तो दोस्तों फाइनली यहाँ पे मेरी वीडियो बन चुकी है, तो मैं आपको वीडियो यहाँ पे प्ले करके दिखाता हूँ। गाइस देखिए वीडियो पे काफ़ी अच्छा इफेक्ट आ रहा है, देखने में बड़ा ही वंडरफुल लग रहा है। तो ऐसे ही आप काइनमास्टर से इस तरह Love status बना सकते हो गाइस। और आपको ऑडियो ऐड करने के लिए आपको इस ऑप्शन पे क्लिक करना है दोस्तों। यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपकी ऑडियो लाइब्रेरी ओपन हो जाएगी, तो यहाँ से कोई भी सॉन्ग आप ऐड कर सकते हो। और एक्सपोर्ट करने के लिए आपको साइड पे एक ऑप्शन मिलेगी यहाँ पे, तो इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है और नीचे साइड पे आपको एक ऑप्शन मिल जाएगी एक्सपोर्ट, सो आपको यहाँ पे क्लिक करके यहाँ से इसे एक्सपोर्ट कर लीजिएगा। तो thank you guys for watching this video. और जाते जाते मेरी वीडियो को एक लाइक कर देना और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करते हुए जाना। तो गाइस मिलते हैं और किसी मज़ेदार से वीडियो के साथ, तब तक के लिए अलविदा।